Sir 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 मैं 32 की एज में सीएस बन गया हूँ। सर मैं 32 साल की एज में सीएस बना हूँ, तो what would be my package, मेरा पैकेज कितना होगा? भाई तेरा स्टार्टिंग पैकेज तो मेरे ख्याल से 4.5 लाख होगा, that too after the articleship. Articleship मतलब 32 की एज में अगर आप सीएस बनते हैं तो 2 साल की आपको आर्टिकलशिप करनी पड़ेगी, दो ढाई साल की, दो साल की जो आर्टिकलशिप होती है उसके बाद लगभग इस पैकेज से आपका कार्यक्रम शुरू होगा, मतलब 34.5 की एज में। तो ऐसे बहुत सारे मेरे मित्र हैं, मेरे प्यारे प्यारे भाई हैं जो, और बहनें भी हैं मेरी, जो शायद किसी कारणवश से 22-23 की एज में शुरू करते हैं या फिर हो सकता है और भी अर्ली शुरू करते हैं, और प्रोफेशनल एग्जाम है नहीं निकलता कई लोगों का, और बहुत सारे लोगों को मैं ऐसे जानता हूँ, और कोई इसमें गलत बात भी नहीं है, नहीं निकल रहा है तो नहीं निकल रहा है, चीज़ सीधी बात है। सो क्या करें, हताश होना तो कभी चॉइस नहीं है, कभी पर्याय नहीं है, कभी ऑप्शन नहीं है कि यार हम हताश हो जाएं। सो हम यहाँ पे what can we do, हम अपने करियर के लिए क्या स्ट्रेटजी फॉलो कर सकते हैं बच्चों, सीधी सी बात है। और बहुत सारे बच्चों के ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं कि सर अगर मैं लेट सीएस बनती हूँ या बनता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ जिससे मेरा शुरुआती पैकेज काफ़ी अच्छा हो। और मैं बिलीव कीजिए ये जो मैं आपको टेक्निक बता रहा हूँ ये आजमाई हुई टेक्निक है, मेरे कई दोस्तों ने, मेरे दोस्तों बोल रहा हूँ, मेरे कई Students ने ये टेक्निक फॉलो करी है। सो मान लीजिए आप 23 साल के हैं, आपके 5 Attempts हो गए हैं एग्जीक्यूटिव के और आप नहीं निकाल पा रहे हैं, आपने क्लासेस ली, सब कुछ किया, ठीक है, मतलब you did every possible thing. So what you can do is, 23 साल की एज में बच्चों अगर आपने CS Executive के एग्ज़ाम भी दिए हैं, बीकॉम तो हो गया होगा आपका, शायद लॉ भी हो गया हो इस पीरियड में, और अगर नहीं हुआ है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर बीकॉम भी हुआ है और आप लॉ कर, मैं तो बोलता हूँ लॉ तो साइड बाई साइड चलती रहना चाहिए। आप बच्चों यहाँ पे जैसे बहुत सारी बड़ी बड़ी बिग फोर हैं, ऑडिट फर्म्स हैं, बहुत सारे इंटरनेशनल बैंक्स हैं, ठीक है, बहुत सारी देन आपकी प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरीज की फर्म है, वकीलों की फर्म है, लॉयर्स की फर्म है। बच्चों मैं चाहता हूँ कि आप साथ में सीएस तो करते ही रहें, बट ये फर्म्स में आप जॉब ज्वाइन कर लीजिए। यस यस मैं मैं बात कर रहा हूँ जॉब की, आप जॉब करना शुरू कर दीजिए इन फर्म्स में, ठीक है। अब बच्चों जब जॉब ज्वाइन करेंगे तो बहुत प्रॉब्लम्स होंगी, मतलब आपको लगेगा कि यार क्या हो गया, 9-10 घंटे तो मेरे यहीं जा रहे हैं, बट तो बट यहाँ पे आप जॉब शुरू कर दीजिए तो यहाँ पे मैं मानता हूँ कि 12,000 से लेके 20, इनफैक्ट 40,000 रुपये तक की आपको सैलरी मिल सकती है।
ठीक है, या 40 तो ओवर द पीरियड, 12 से 15,000 के बीच में आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी, तो आपकी एक प्रकार से इनकम चालू हो गई। ठीक है, आप CS Executive तो आपने पढ़ाई हुआ, पढ़ के रखा हुआ है, तो आप CS Executive के एग्जाम देते रहिए सा, साथ में। आपको सैटरडे संडे की छुट्टी मिलती है, प्रेफर वही कंपनी कीजिए जहाँ पे सैटरडे संडे ऑफ मिलता है। सैटरडे संडे बिल्कुल लाइब्रेरी में जाके 2 दिन, मतलब 8-8 घंटे, 7-7 घंटे, 6-6 घंटे पढ़ाई कीजिए, या जो भी क्लासेस अपडेट्स वगैरह आप देखते हैं वो देखिए। ठीक है, तो दो, दो दिन का टाइम आप बिल्कुल अपने लिए निकाल सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, और वीक में भी आप कहीं ना कहीं टाइम निकाल सकते हैं, यहाँ पे भी आप काम करते रहिए। उसके बाद मान लीजिए 25 की एज में आपने एग्जीक्यूटिव क्लियर कर लिया, अब आप फाइनल की प्रिपरेशन कीजिए। सर ये जॉब कंटिन्यू करूँ या आर्टिकलशिप चालू कर दूँ, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप मान लीजिए जॉब भी करते हैं, जॉब करते करते मान लीजिए आपने 28, 29 या 30 की एज तक भी CS Professional क्लियर कर लिया विथ ऑल ग्रुप्स, और अगर मान लीजिए जॉब छोड़ के अगर आपने आर्टिकलशिप की थी तो ठीक है, बट मैं मानता हूँ नहीं की, नहीं की, मान लीजिए आप जॉब ही कर रहे थे, तो भी बच्चों जब आप 31 साल की एज में अगर सीएस बनते हैं, 32 की एज में सीएस बनते हैं, तो आपके पास कम से कम 6 इयर्स का वर्क एक्स होगा। 6 इयर्स का क्या होगा? वर्क एक्स होगा। सो भाई साहब जब आप जॉब मांगने जाएंगे तो हो सकता है कि आपकी 4 लाख की सैलरी, 5 लाख की सैलरी या 3 लाख की सैलरी तो ऑलरेडी चल रही हो जिस जॉब में आप कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली 10 लाख रुपए से नेगोशिएट करना शुरू कर सकते हैं। प्लीज़ मैं ये नहीं बोल रहा हूँ 10 लाख मिलेगा, बट आप 10 लाख से नेगोशिएट कर सकते हैं 9 लैक्स के आसपास, या आप तो 12 लाख से भी नेगोशिएट कर सकते हैं। मतलब मैं अपने आप को करेक्ट करूंगा क्योंकि यू हैव ऑलरेडी 6 ईयर्स का एक्सपीरियंस। और कोशिश कीजिएगा कि अपनी फील्ड में ही जॉब करें, जैसे ऑडिट फर्म में आपने जॉब किया कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी वकील की फर्म में आपने जॉब किया, और इस मामले में फ्लेक्सिबल रहिए। 23 की एज के बाद अगर आपको सीएस में टाइम लग रहा है तो मेक श्योर कि अगर आपकी सिटी में कोई अच्छी लॉ फर्म नहीं मिल रही है, कोई अच्छी ऑडिट फर्म बिग फोर में मिल जाता है जॉब बच्चों, इंटरनल ऑडिट फंक्शन आप देख लीजिए नौकरी डॉट कॉम पे अगर आपको मेरी बात पे यकीन है, और तुरंत अपनी सिटी चेंज कीजिए बच्चों, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और Pune आइए, Pune में तो आपका स्वागत ही है, मुंबई जाइए, बट स्टार्ट का कर दीजिए बच्चों काम करना, मतलब that will be a kind of insurance for you. और जब आप, और लेकिन सीएस मत छोड़ना, जॉब के चक्कर में गए सीएस छोड़ दिया तो लग गई। तो बच्चों कम से कम अगर आप 12 लाख से नेगोशिएट करते हैं तो 9 से 10 लाख रुपए में आप सेटल कर जाएंगे। तो आपको भले ही अटेम्प्ट लग गया, बट आपने वर्क एक्स लेके अपने सारे जो Attempts थे आपने उनको मेकअप कर लिया बच्चों। तो ये एक स्ट्रैटेजी आप फॉलो कर सकते हैं। ये वीडियो सबके लिए नहीं है, जो बच्चे दो तीन चार पाँच अटेम्प्ट हो गए बट स्टिल एग्जीक्यूटिव क्लियर नहीं हो रहा है, ये वीडियो उनके लिए। Thank you so much. अगर मेरे से कोई सजेशन चाहिए तो प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं आप बच्चों, मुझे कॉल भी कर सकते हैं, बट दिन भर मेरे लेक्चर होते हैं तो मैं कॉल उठा नहीं पाता, but this is my number, you all must be having my number. आप मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं और बीच में कोई पर्दे नहीं है कि आपको किसी के थ्रू बात करना पड़ेगा। Thank you so much, God bless you.